Hello good morning and welcome back friends, आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे 4 फरवरी से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारी इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि हाल ही में कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने इसरो के चेयरमैन के सिवान के कार्यकाल को कितने समय के लिए बढ़ा दिया गया है। तो करेक्ट आंसर होगा आपका एक वर्ष के लिए ये बढ़ाया गया था इनके कार्यकाल को, इतना आपको ध्यान में रखना है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर आज की करंट अफेयर की। देखिए, पहला क्वेश्चन है कि केंद्रीय मंत्री जो स्मृति ईरानी है, इन्होंने वर्चुअल पोर्टल पर आठवें भारत अंतर्राष्ट्रीय रेशम मेले का उद्घाटन किया गया है, जिसका आयोजन किसके द्वारा किया जा रहा है। तो करेक्ट आंसर होगा इसका आयोजन किया जाता है जो भारतीय रेशम निर्यात संवर्धन परिषद है I S E P C, इसी के द्वारा इस भारत अंतर्राष्ट्रीय रेशम मेले का आयोजन करवाया जाता है। यहाँ पर थोड़ा सा विस्तार से देख लीजिएगा, जो केंद्रीय मंत्री है स्मृति ईरानी, इन्होंने इसका वर्चुअली हाल ही उद्घाटन किया है। ये इसका आठवां एडिशन है, ये भी आप ध्यान रख लीजिएगा। पाँच दिन तक चलने वाले इस मेले को भारत का सबसे बड़ा रेशम मेला माना जाता है, ध्यान रख लीजिएगा। ये जो है ये भारत का सबसे बड़ा रेशम मेला होता है। अभी इस बार जो है कोविड नाइन्टीन की वजह से इसको वर्चुअली लॉन्च किया गया है और इसको जो है आयोजित करवाया जाता है, वो किया जाता है जो भारतीय रेशम निर्यात संवर्धन परिषद है इसके द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। हाल ही एशिया का सबसे बड़ा एयर शो एरो इंडिया 2021 बेंगलुरु में शुरू हो गया है, जो इसका कौन सा संस्करण है? तो करेक्ट आंसर होगा तेरहवां संस्करण। देखिए, हाल ही में एशिया का सबसे बड़ा जो एयर इंडिया शो है इसका ये तेरहवां संस्करण हाल ही में शुरू हो चुका है बेंगलुरु के अंदर। और इस संस्करण की अगर बात करते हैं तो इस बार इसको वर्चुअली आयोजित किया जा रहा है कोविड नाइन्टीन की वजह से, जिसके अंदर देश विदेश की लगभग 600 कंपनियां शामिल हो रही है और इसमें 14 देशों की 78 कंपनियां शामिल होगी। इसके अलावा इसमें जो है मैं इस वर्ष 203 कंपनियां वर्चुअल रूप से इसमें अपने हथियार और दूसरे सैन्य सामान को जो है प्रदर्शित करेगी। तो ये ध्यान रखिएगा, इस बार वर्चुअल होने की वजह से इसे हाइब्रिड मोड एग्जीबिशन का नाम भी दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हाल ही में भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने किस शहर में आदि महोत्सव का उद्घाटन किया है? करेक्ट आंसर होगा आपका नई दिल्ली के अंदर। हाल ही ये आदि महोत्सव जो है इसका ये उद्घाटन किया गया है नई दिल्ली के अंदर, जो हमारे उपराष्ट्रपति है वेंकैया नायडू जी उनके द्वारा। ठीक है, इसकी अगर बात करते हैं तो देखिए, जो जनजातीय कार्य मंत्रालय एवं भारतीय जनजातीय सहकारी विपणन विकास संघ है ट्राइफेड, इसी की संयुक्त पहल से जो है इसको शुरू किया गया था 2017 के अंदर इस आदि महोत्सव को।
तब से जो है ये हर साल इसका आयोजन करवाया जाता है और इसका उद्देश्य है आम लोगों को एक ही स्थान पर आदिवासी समुदायों के साथ समृद्ध विविध शिल्प तथा संस्कृति से परिचित करवाना इसका मुख्य उद्देश्य है। तो ध्यान रखिएगा जो आदि महोत्सव है ये ट्राइफेड और जो जनजातीय कार्य मंत्रालय इसी की एक संयुक्त पहल है जिसकी शुरुआत 2017 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हाल ही में किसने अपनी नई पुस्तक the little book of encouragement launch की है? तो करेक्ट आंसर होगा जो दलाई लामा है इन्हीं के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है जिसको हाल ही में लॉन्च किया गया है। पुस्तक का नाम ध्यान रख लीजिएगा the little book of encouragement, जिसका कवर पृष्ठ आप यहाँ पे देख रहे हैं। देखिए यहाँ पर इसको किसकी है, दलाई लामा, जो चौदहवें दलाई लामा है तेनजिन ग्यात्सो, इन्हीं ने जो है इनके लिए पुस्तक लिखी है, इन्हीं की ये पुस्तक है जिसके अगर बात करते हैं तो जो पेंगुइन रैंडम हाउस है इसके द्वारा इसको प्रकाशित किया गया है और इस पुस्तक को रेणुका सिंह द्वारा संपादित किया गया है। इस पुस्तक में इन्होंने जो है मानवीय खुशी को बढ़ावा देने के लिए ज्ञान के उद्धरण और शब्द साझा किए हैं, ये आप ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। यहाँ पर हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने man ki baat में किस राज्य की भाग्यश्री नामक एक लड़की की सराहना की है जिसने नरम पत्थरों का उपयोग करके विभिन्न विषयों पर पटचित्र बनाने की कला में महारत हासिल की है? करेक्ट आंसर होगा उड़ीसा। उड़ीसा की ये जो है जो लड़की थी भाग्यश्री नाम की, जिन्होंने हाल ही में यहाँ पर पटचित्र बनाने की कला में महारत हासिल की है, जिसका जिक्र हाल ही प्रधानमंत्री मोदी ने अपने man ki baat जो शो है उसके अंदर किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हाल ही में किस भारतीय संगीतकार को अलर्ट बीइंग आइकन अवार्ड दिया गया है? देखिए यहाँ पर जो अलर्ट बीइंग आइकन अवार्ड है इस बार वो यहाँ ए आर रहमान को दिया गया है। ए आर रहमान सहित टोटल चौदह लोगों को इस बार ये अवार्ड दिया गया है। और ये अवार्ड जो है क्यों दिया जाता है, मतलब कि लोगों की जीवन बचाने के जो उपलक्ष्य में जो है इसको दिया जाता है। जो लोग लोगों के जीवन बचाने के लिए कार्य करते हैं उनको इस अवार्ड के लिए चुना जाता है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और इस बार इसको जो है चौदह लोगों को दिया गया है। ठीक है, ये इसका चौथा संस्करण था, ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पूर्व दाएं हाथ के तेज गेंदबाज मर्व ह्यूज को हाल ही क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है, किस देश से हैं? तो करेक्ट आंसर होगा ये ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर हैं। ध्यान रखिएगा ये यहाँ पे मर्व ह्यूज है, ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्व दाएं हाथ के तेज गेंदबाज रहे हैं जिनको हाल ही में क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हाल ही में किस भारतीय तेज गेंदबाज ने सभी क्रिकेट फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है? करेक्ट आंसर होगा अशोक डिंडा।
अशोक डिंडा जिनको आप यहाँ पे देख रहे हैं, हाल ही इन्होंने सभी क्रिकेट फॉर्मेट से संन्यास की घोषणा कर दी है। इनके करियर की बात करते हैं, क्रिकेट करियर तो भारत के लिए इन्होंने तेरह वनडे इंटरनेशनल और नौ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेल मैच खेले हैं। साथ ही यहाँ पे डिंडा ने जो है वनडे में बारह और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सत्रह विकेट झटके हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखिएगा ये जो है गोवा के लिए सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के मुकाबले भी खेल चुके हैं और अशोक डिंडा जो है ये 116 फर्स्ट क्लास मैचों में 420 विकेट हासिल कर चुके हैं। तो ये ध्यान रखिएगा, हाल ही इन्होंने क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ऑक्सफोर्ड लैंग्वेज ने किस शब्द को 2020 का हिंदी भाषा शब्द घोषित किया है? यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आत्मनिर्भरता। आत्मनिर्भरता को हाल ही में यहाँ पर ऑक्सफोर्ड लैंग्वेज जो है इसने 2020 का हिंदी भाषा का शब्द घोषित किया है। इतना आपको ध्यान रखना है। यहाँ देखिएगा, ये तो 2020 की बात हमने कर ली है, इससे पहले की अगर बात करते हैं तो 2017 में इसने आधार को जो है हिंदी भाषा शब्द घोषित किया था, 2018 में नारी शक्ति को शब्द हिंदी भाषा शब्द घोषित किया था और 2019 में संविधान को जो है इसने हिंदी भाषा का शब्द घोषित किया था। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर अमेजन के फाउंडर जेफ बेजोस के बेजोस ने जो सीईओ पद है उसको छोड़ने की घोषणा कर दी है। उनकी जगह किसको अमेजन का नया सीईओ सौंपा बनाया गया है? करेक्ट आंसर होगा एंडी जेसी जो है ये हाल ही में मतलब कि अमेजन के नए सीईओ के रूप में चुने गए हैं। ये आपको ध्यान रखना है। एंडी जेसी देखिए ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो ऑनलाइन ई कॉमर्स कंपनी है अमेजन, इसी के नए सीईओ के रूप में चुने गए हैं। यहाँ देखिएगा जो अमेजन है इसके जो फाउंडर है जेफ बेजोस, जब से इसकी स्थापना हुई थी तब से जो है ये इसके सीईओ भी थे, लेकिन हाल ही इन्होंने अपने सीईओ पद से इस्तीफा देने की घोषणा की है और जो नया सीईओ चुन दिया गया है वो एंडी जेसी को चुना है। ठीक है, यहाँ पर देखिएगा जेफ बेजोस इसके फाउंडर हैं। 1994 में इसको फाउंडेड किया गया था, इसका हेडक्वार्टर यूएस के अंदर है। ठीक है, ये हो गया अमेजन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हाल ही में जारी बजट के अनुसार पूरक घोष पूरक पोषण कार्यक्रम और किस अभियान के विलय को कर विलय करते हुए मिशन पोषण 2.0 की शुरुआत की गई है। देखिए हाल ही में जो पोषण अभियान है और जो यहाँ पर पूरक पोषण कार्यक्रम है, इन दोनों को विलय कर दिया गया है। दोनों को विलय करके यहाँ पर एक नया जो है योजना या अभियान शुरू कर दिया गया है, उसको क्या नाम दिया गया है, मिशन पोषण 2.0 इसको नाम दिया गया है, इन दोनों को विलय करके, ठीक है, इतना आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा जो आज की क्विज है, इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। क्वेश्चन है कि हाल ही में कौन सेल यानी कि जो स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया है इसकी पहली महिला चेयरपर्सन चुनी गई है, ये आपको बताना है। जो भी करेक्ट आंसर है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। सो गाइस ये थी आज की करंट अफेयर। होप आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।